Guys, welcome back to Chandigarh beauty channel. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो ब्यूटी टिप्स से रिलेटेड नहीं है, आज की वीडियो है किचन टिप्स से रिलेटेड। जी हाँ, अगर आपके घर में भी लोहे का तवा है और आप उस पर डेली पराठे बनाते हैं, पराठे बनाने के कारण उस पर एक लेयर सी जमा हो गई है, जिसके कारण जब भी आप पराठे या रोटियां सेकते हैं तो वो काली बनती है, अच्छे से नहीं बनती है, क्योंकि जब वो लेयर जमा होने लगती है, जब वो गर्म होता है तो जो भी हम पहली दूसरी रोटी उस पर सेकते हैं तो वो काली हो जाती है, ख़राब हो जाती है आपकी रोटी। अगर आप भी इस परेशानी से जूझ रही है तो आज की वीडियो आपके बड़े काम आने वाली है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि कैसे घर पर लोहे के तवे को साफ करें, और वो भी बिना किसी विनेगर या फिर बेकिंग सोडा के। जी हाँ, ना तो हम विनेगर का यूज़ करने वाले हैं और ना ही बेकिंग सोडे का। आप आराम से पाँच सात मिनट में अपने घर का तवा बिल्कुल चमका पाएंगे, किचन का तवा चमका पाएंगे। मेरे पास लोहे का तवा है, वैसे आप इस तरीके से एल्यूमिनियम का तवा भी साफ कर सकते हैं, लेकिन मेरे घर में ज़्यादातर लोहे के और तांबे के बर्तन ही होते हैं, क्योंकि मैं नॉन स्टिक और एल्यूमिनियम वाले बर्तनों का यूज़ ना के बराबर ही करती हूँ है, लेकिन उनका यूज़ मैं कम ही करती हूँ। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोहे के बर्तन का यूज करिए, क्योंकि लोहे के बर्तन में अगर हम खाना बनाते हैं तो हमार हमारी बॉडी हेल्दी रहती है। तो चलिए देखते हैं कि मैंने तवे को कैसे साफ किया है।
तो ये देखिए तवा कितना गंदा हो चुका है, लेयर कितनी मोटी है इस पर। तो मैंने सबसे पहले गैस को ऑन कर लिया है, हमें इसकी आंच धीमी रखनी है। अब मैंने तवे पर डाला है नमक और एक चाकू ले लिया है। आप चाहे तो पलटे का यूज कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने चाकू का यूज किया है। और इस तरह धीमी आंच रखनी है और आपको चाकू इस पर ऐसे चलाते रहना है ताकि ये लेयर आसानी से निकल जाए। गर्म होने के बाद और नमक डालने के बाद ये जो लेयर है ये आसानी से निकलनी शुरू हो जाएगी। तो इस तरह आपको खुरच लेना है। जब आपको लगे कि ज़्यादा आपने खुरच लिया है तो तब आपको इसको डस्टबिन में झाड़ देना है। तो ये देखिए मैंने उसको डस्टबिन में डाल दिया है। अब मैं दोबारा से इसको फिर साफ करूँगी। अब मैंने इस पे डाला है ये नींबू। नींबू डालने के बाद फिर मैं ये जो बचा हुआ नींबू है इसी से तवे को रगड़ूंगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने ना तो विनेगर का यूज किया है और ना ही बेकिंग सोडे का। घर की बेसिक सी चीज़ है जिनसे मैंने अपने लोहे के तवे को साफ़ किया है। तो अगर पराठों के कारण आपके तवे पर भी मोटी लेयर जमा हो गई है तो आप इसको ऐसे पाँच से सात मिनट तक साफ़ कर सकते हैं। तो मेरे पास ये रेगमाल रखा था तो मैंने इसका यूज किया है। वैसे इसकी इतनी ज़रूरत नहीं है, आप चाकू या फिर पलटे से कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास रखा था तो मैंने सोचा कि चलिए कोई नहीं, इसका यूज कर लिया जाए, क्योंकि मैं अपने घर की खिड़कियों को साफ़ करने के लिए इसका यूज करती हूँ। तो इससे मैंने इसके चारों तरफ जो ये कोने थे इसको भी अच्छी तरह से साफ़ करा है और फिर से जो इस पर ये जमा हो गई थी इसको डस्टबिन में झाड़ दिया है।
जो इस पर मोटी परत जमा हो जाती है, अगर आप इसको ऐसे गर्म तवे को रगड़ेंगे तो वो आसानी से निकल जाएगी और आपका तवा बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। तो दोबारा से मैंने इसको झाड़ा है। अब मैंने ले लिया है एक लोहे का ब्रश यानी कि जूना और उस पर साबुन लगाया है। आप चाहे तो लिक्विड का भी यूज कर सकते हैं। अभी भी गैस को मैंने धीमा ही रखा है। आप चाहे तो अगर आपको लगे कि तवा ज़्यादा गर्म हो गया है तो आप गैस बंद कर सकते हैं। तो साबुन रगड़ने के बाद फिर आपको तवा अच्छे से वॉश करना है। तो वॉश करने के बाद देखिए कितने आसानी से मेरा ये लोहे का तवा साफ़ हो चुका है।
देखा कि कैसे पाँच मिनट में ही हमने तवे को कर लिया है बिल्कुल साफ। तो ये लोहे का तवा है, ऐसे वाइट नहीं होगा जैसे अदर्स वीडियो में आपने देखा है कि बिल्कुल तवा वाइट हो जाता है क्योंकि वो एल्यूमिनियम का होता है। मेरा तवा लोहे का है इसलिए उसका कलर आपको ब्लैक ही दिखेगा, लेकिन जो उस पर परत जम गई थी वो आप देख सकते हैं कि कितनी आसानी से सारी परत निकल चुकी है और तवा बिल्कुल क्लीन हो गया है। तो आप इस पर आराम से रोटी या पराठा जो भी आप बनाना चाहे आप बना सकती हैं। आप टिक्की भी बना सकती हैं, वो भी इस पर नहीं चिपकेगी। तो फ्रेंड्स ये तो थी मेरी आज की वीडियो। आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आई आपको पसंद तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दे। शायद आपने अभी तक कर भी दिया होगा, अगर नहीं किया है तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और आप मेरी वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना। मैं आपसे मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।